Hey guys, welcome back. इस वीडियो को देखने से पहले पार्ट वन ज़रूर देख लें, जिसमें हमने जाना था कि कैसे Rajiv Gandhi एक आम जीवन व्यतीत कर रहे थे और एंटोनिया माइनो से विवाह किया। आगे देखते हैं। इंदिरा गांधी के पुत्र और पंडित जवाहरलाल नेहरू के नाती होने के कारण बालक राजीव का पालन पोषण सत्ता के प्रमंडल के इर्द गिर्द हुआ। उन्हें राजनीतियों और कूटनीतिज्ञों की आवाजाही को करीब से देखने का उन्हें पर्याप्त अवसर मिला था। हालांकि उन्होंने खुद कभी सत्ता के आसपास आने की कल्पना तक नहीं की थी, लेकिन संजय गांधी की मृत्यु के बाद अपनी मां इंदिरा गांधी को राजनीतिक सहारा देने के लिए उन्हें अनिच्छा से भारतीय राजनीति में आना पड़ा। फिर एक दिन ऐसा भी आया कि मां की मृत्यु के बाद उन्हें खुद भी सक्रिय राजनीति में आकर सलीब पर चढ़ना ही पड़ा। राजनीति में आने से पहले Rajiv Gandhi इंडियन एयरलाइंस में एक पायलट थे। Rajiv Gandhi ऐसे युवा प्रधानमंत्री थे जिन्होंने समाज के सभी वर्गों के लोगों को अत्यधिक प्रभावित किया था। इस राजनीतिक सफलता कुशलता का कारण यह था कि Rajiv Gandhi को अपने पिता फिरोज गांधी से अपना काम खुद करो की प्रेरणा मिली थी। राजीव जी कहते थे कि उनको अपने नाना पंडित नेहरू से आराम हराम है तथा पिता फिरोज गांधी से श्रम की मेहनत और बिना झिझक के सच बोलने की प्रेरणा मिली थी। अपने पिता से ही उन्होंने पाश्चात्य शास्त्रीय संगीत का शौक पाया था, जबकि इसके पहले उनकी मां का सोचना था कि नेहरू लोग संगीत प्रेमी नहीं होते। वह अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी का अंतिम दिन था। दिल्ली चुनाव से पूर्व के वातावरण में डूबी हुई थी। इंदिरा गांधी ने दो महीने के भीतर आम चुनाव करवाने का मन बना लिया था। उस समय उन्हें टीवी के लिए एक इंटरव्यू देना था। जैसे ही वे प्रथम सफदरगंज रोड स्थित अपने आवास से प्रथम अकबर रोड स्थित कार्यालय के लिए निकली, उनके सुरक्षाकर्मियों ने उन पर गोलियां चला दी। अचेतन अवस्था में और क्षत विक्षत रूप से उन्हें आर के धवन और सोनिया गांधी द्वारा कार से अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ले जाया गया, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका। जय हिंद।